वल्कम गाइज और अज हम चेक आउट करने वाले हैं एक नया गेम जिसका नाम है प्रेंसिपल्स तो इस गेम में ग्राफिक्स जो है वो जादा ही नेक्स लेवल हैं इसलिए मैं इस गेम को चेक आउट करता हूं वर्ला मैं जड़ तर गेमप्ले ही डालता हूं और वैसे भी एक डेमो वर्जन है तो इसमें जड़ा कुछ गेमप्ले जैसा है नहीं परस हम ग्राफिक्स पर कोकस करने वाले हैं तो यह ग्राफिक्स जो इस गेम के हैं वो नेक्स रहो है आपको स्टार्टिंग में लगएगा कि यह कोई PC गेम है बट नहीं बाई यह पर बना हुआ गेम है अंड्रियल इंजन फाइफ का इस पर यूज नहीं किया गया है मेरे इसाब से थोड़ा बहुत लेग होता है गेम अगर आपके पास 8s Gen3 है तो सेसर तो आप इसको स्मूजली रन कर सकते हो लेकिन मेरे पास इतना कुछ अच्छा प्रोसेसर नहीं है तो इसके वज़े से मेरे को 40 to 50 fps आ जाती है इस गेम में हाई सेटिंग्स पे में में कुछ 30 fps या 25 fps मिलती है लेकिन जो गेम का कॉंसेप्ट है वो मेरे को काफी अच्छा लगा अब और यहां पर कुछ हीडन चीजें भी हो सकती है लेकिन अभी तो हम गेम को कंप्लीट करने पे फोकस करते हैं तो यह हम को यहां पे पावर अप मिलता है जो कि कुछ hand gauntlet जैसा है हमें जैसे इसको apply करते हैं हमें past की कुछ memory जयाद आती है और अब हमें इस game को आगे बढ़ाना वेल यह जो हमें gauntlet मिलाए यह power है जो कि obstacles को destroy कर सकती है जो कि अपने path के बीच में है मैं यहां पर सीधा चलने की कोशिस करता हूं मैं right पर जाके देख सकता था लेकिन right पर साइद कुछ था ही नहीं क्योंकि यही गेम का real part और यहां पर in obstacles को भी डिश्ट ओभाई देखो particle effects देखो गाई मेरा phone freeze हो जाता है जब ज़्यादा particle आ जाते न डिश्ट्रॉय करना न तो अब यहां पर मेरे को पता नहीं था क्या करना है तो यहां पर बटन का हुआ आया तो यहां पर हमें दिवार गिरा नहीं लिट्रॉली और जो यहां से मैंने max setting पर यह खेला है guys max setting पर अलग ही level दिखता है जो धूप आ रही है वो क्या ही reflect कर रही है आपर surface पर अब हम चलते हैं आगे की और जो bloom का effect जो डाला गया इसमें भाई वो next level ही लेकिन जो sun के particles हैं वो भी आप अच्छे से देख सकते हैं और अब हम आगे चलते हैं well इस moment पर मेरे को लगा था कि मैंने right पर कुछ देखा है बट मैंने कुछ देखा नहीं है तो मैं पीछे जा के देखता हूं कि ये क्या है वाई पीछे है लेकिन वो एक illusion था जो में को हुआ था होता रहता है गाई चोटी मोटी गड़बड हो जाती है और यहां पर इतना ही गेम है ये डेमो गेम है लेकिन भाई तो ग्राफिक्स तो गाईज आज के लिए इतना ही मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई ये हैं गेम के कुछ क्रैडिट्स आप देख सकते हूं